हेलो बच्चों, मैं हूं शुभम गुप्ता या शुभम संभव और आज हम साथ मिलकर समझने जा रहे हैं class 10th Hindi course A का एक और कमाल का चैप्टर साना साना हाथ जोड़ी। बच्चों ये जो चैप्टर है ये काफ़ी परेशानी होती है कि सर हमें ये चैप्टर समझ नहीं नहीं पा रहे। इसका सबसे बड़ा रीज़न अगर मैं आपको टू the point बताऊं तो वो ये है कि ये चैप्टर जो है ये स्पिरिचुअलिज्म या आध्यात्म से बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। इस चैप्टर को समझने के लिए अगर आप चैप्टर को ठीक से पढ़ेंगे तो इसमें लेखिका मधु कंकरिया जी ने अपने अनुभवों को ऐसे ही लिख दिया है। मतलब उन्होंने कभी उन्हें समझाने की कोशिश नहीं की कि अगर वो कभी पाठ में लिखती हैं कि हिमालय के झरने को देख करके जब वो उस झरने के पास बैठी थी तब उनको लगा यार ये कितना अच्छा है, कितना शांत है सब कुछ, और जैसे ही उन्होंने अपने पैरों को उस झरने के पानी में डुबाया तो वो अंदर तक भीग गई। यानी कि समझ पा रहे हैं आपकी, जैसा लेखिका ने फील किया एज it is, जैसा भी उन्हें महसूस हुआ वैसा का वैसा उन्होंने इस पाठ में लिख दिया। बाकी लेखक कई बार क्या करते हैं कि वो चीज़ों को सरल बना करके या समझा करके लिखते हैं तो बच्चों को समझ में आता है, पर इस पाठ को समझना इसलिए भी मुश्किल है क्योंकि इसमें भावनाओं को ऐसे ही लिख दिया गया है और आप इसको कैसे समझा सकते हैं, इसे सिर्फ समझा जा सकता है। जैसे आप ही के कोर्स में एक बाल गोविंद भगत पाठ है राम वृक्ष बेनीपुरी जी का, जो मैंने ही आपको पढ़ाया है, वो पाठ जो है वो भी ऐसा ही है। उस पाठ में भी उसे समझाया नहीं जा सकता, सिर्फ समझा जा सकता है। उसी तरीके से ये जो पाठ है ना साना साना हाथ जोड़ी मधु कंकरिया जी का, इसमें भी, इसमें कोई आपको क्या समझा सकता है, इसमें क्या लॉजिक है, आप मेरे को बताओ कि कोई वाकई एक झरने के पास, हिमालय के झरने के पास बैठा है और वो सच में महसूस कर रहा है कि ये झरना अनंत है, जीवन अनंत है। सी बाय नेचर यही है, हेलो, यही चैप्टर है जो मैं बता रहा हूं। इस चैप्टर में समझने लायक कुछ नहीं है, सिर्फ महसूस करने लायक है। और अपने शब्दों से मैं यही तो चाहता हूं कि आप वो महसूस कर पाए, क्योंकि इससे आपका स्पिरिचुअल ग्रोथ तो होगा ही। अगर आप उसमें इंटरेस्टेड नहीं भी है तो भी ये चैप्टर आपको कम कंफ्यूजिंग लगेगा। तो इस वीडियो में हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, यानी कि एक सीक्वेंस में शुरुआत से लेकर अंत तक जो जो चीजें लेखिका ने कही, और क्योंकि शुरुआत से अंत तक समझना जरूरी है। कई वीडियोस में ऐसा दिखाया गया कि वो डायरेक्ट बता देते हैं लेखिका की अनुभूति ये हुई, गंगटोक शहर ऐसा है, ये शहर ऐसा है। तो होता क्या है, आप चीजों की कोर वैल्यू नहीं जानते, आपको फैक्ट्स बता दिए गए हैं, कहानी नहीं बताई गई कि गैंगटॉक शहर के ये फैक्ट है, वो इतने हजार फीट ऊपर था, युमथान जो है वो इतने किलोमीटर दूर था गैंगटॉक से, है ना। तो इससे क्या है, चीजें रटनी पड़ती है, याद करना पड़ता है, दिमाग लगाना पड़ता है बार बार। पर जब आप लेखिका की दृष्टि से इस पाठ को समझ जाएंगे तो आपको कुछ भी, और ये गारंटी है, कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं होगी। और अगर इनकेस कोई ऐसा क्वेश्चन आता भी है एग्जाम में जिसका एग्जैक्ट आंसर आपको नहीं पता, फिर भी आप एक वर्थ आंसर लिख सकते हैं।
एनीवेज, तो ये जो पाठ है ये आध्यात्म के बारे में है। ये होता है ना, देखो बाय नेचर हम सबको ओपननेस पसंद है कि आप में से कोई अगर कभी हिल स्टेशन गया हो या पहाड़ पे या किसी भी शांत इलाके में जाओ, दूर दूर तक कुछ नहीं है जहां पे, तो अंदर से अच्छा लगता है। तो हमारी जो बड़ी सी बड़ी प्रॉब्लम्स जो है ना, आपकी लाइफ में भी प्रॉब्लम्स है ना, टेंथ में हो अभी, कुछ समय बाद इलेवेंथ में जाओगे, कौन सा स्ट्रीम लोगे, इलेवेंथ में पढ़ाई पढ़ाई भारी हो जाएगी, टेंथ में बोर्ड्स का प्रेशर है, है ना, काफी चीजें ना, अरे उतने अच्छे रिजल्ट नहीं आ रहे, और अच्छा कर सकता था, और अच्छा कर सकता हूं, ये रिग्रेट कभी साथ नहीं छोड़ता, है ना। तो ये हमारी प्रॉब्लम्स तो है ना लाइफ में। साथ ही साथ कभी किसी से झगड़ा हो गया, कभी माशूका रूठ गई, तो ये प्रॉब्लम्स जो हमारी <laughs> प्रॉब्लम्स है ना, ये हमें बहुत बड़ी लगने लगती हैं। पर जैसे ही हम कहीं जाते हैं किसी पहाड़ की चोटी पे या कहीं पर भी ऐसी जगह पे जहां आसपास शांति है, जहां आसपास पूरा ओपन स्पेस है, तो उसके बाद हम समझ पाते हैं कि हमारी प्रॉब्लम्स, ये जो यूनिवर्स है, इस अनंत आकाश गंगा, इस ब्रह्मांड के सामने कुछ नहीं है। पर परेशानी ये है कि आज हम प्रकृति की गोद में रहते तो हैं, पर प्रकृति की गोद में हमने अपने संसाधन बना लिए हैं, अपनी बिल्डिंग्स बना ली है, अपने टेलीविजन और टेलीफोन, माफ करना, टेलीविजन और फोन के स्क्रीन्स में हम बिजी रहने लगे हैं। ये पार्ट इन्हीं सब चीजों के बारे में है। साना साना हाथ जोड़ी, साना साना हाथ जोड़ी यानी कि छोटे छोटे हाथ जोड़ करके मैं प्रार्थना करता हूं, मैं प्रार्थना करती हूं कि हे ईश्वर, मेरा जीवन अच्छाई को समर्पित हो, मेरे जीवन में कोई बुराई ना हो, हो भी तो चले जाए, मुझसे किसी का बुरा ना हो। वो कहते हैं ना, भला किसी का कर ना सको तो बुरा किसी का मत करना, पुष्प ना बन सको तो कम से कम कांटे भी मत बनना, है ना। तो साना साना हाथ जोड़ी, यही एक छोटी सी प्रार्थना है। ये जो पूरा पाठ है ये एक यात्रा वृतांत है। यात्रा वृतांत यानी कि जर्नी का डिस्क्रिप्शन दिया गया है, यानी कि एक जर्नी में, एक यात्रा में जो जो चीजें लेखिका के साथ हुई, जो जो जिन जिन पड़ावों पर यात्रा रुकी, जो जो उन्होंने महसूस किया, उस सब का पूरा वृतांत जो है आपको बताया गया है, ठीक है। मधु कंकरिया जी, आप इन्हें देख सकते हैं, कमाल की लेखिका है ये, ठीक है। खासकर प्रकृति के बारे में तो इनकी रचना कमाल की है। तो साना साना हाथ जोड़ी यानी कि छोटे छोटे हाथ जोड़ करके प्रार्थना करना कि मेरा जीवन अच्छाइयों को समर्पित हो, अच्छा हो। पाठ की शुरुआत होती है बच्चों, लेखिका का परिचय आपको इतना मायने नहीं रखना, खाली इनका नाम और इन्हें आप देख सकते हैं मधु कंकरिया जी को। यात्रा का वृतांत है, तो ये जो यात्रा है ये कहाँ से कहाँ हो रही होती है। अब जर्नी है तो किसी पॉइंट से किसी पॉइंट तक तो होगी। तो सिक्किम में गैंगटॉक से नेपाल के कटाऊ तक, यानी कि गंतोक से कटाऊ तक, कटाऊ जो है नेपाल में एक जगह है, वहां तक ये यात्रा जो है हो रही होती है, ठीक है।
अब लेखिका जो है गैंगटॉक शहर का विवरण करती है। गैंगटॉक शहर के बारे में शुरू में बताती है कि गैंगटॉक शहर जो है ये बहुत अच्छा शहर है। रात में ये जगमगाता रहता है, रोशनी की झालर, झालर यानी कि क्या, यानी कि जो तारे होते हैं ना वो झालरों की तरह होते हैं। जैसे कि आपने झूमर देखे हैं बच्चों, जिसे इंग्लिश में शैंडलियर कहते हैं, है ना। झूमर जो होते हैं देखो लटके होते हैं और झूमर में झूमर चमकते रहते हैं हमेशा। कांच के झूमर नहीं भी है तो भी उनमें ऐसा मटेरियल यूज किया जाता है कि एक तो उनकी आवाज़ बहुत अच्छी आती है जब वो टकराते हैं तो सॉफ्ट नॉइस, प्लस वो चमकते रहते हैं हमेशा। तो उसी तरीके से तारे भी हमेशा चमकते हैं। और जैसे झूमर है ना, हम अपने छत से या फिर रूफ से, सीलिंग से लटकाते हैं, उसी तरीके से तारे जो हैं वो आसमान से लटक रहे हैं। झूमर में भी एक साथ कई चीजें चमकती हैं, आसमान में भी एक साथ कई तारे चमकते हैं। तो रोशनी के झालर यानी कि तारों की बात हो रही है। आपको बस इतना याद रखना है कि गैंगटॉक शहर को, जो कि बहुत अच्छा शहर है, ये तो दिन की तस्वीर है, रात में देखेंगे तो आसमान में हर जगह रोशनी के झालर यानी कि तारे जो हैं वो चमचमाते रहते हैं। गैंगटॉक को लेखिका ने मेहनतकश बादशाहों का शहर कहा है। मेहनतकश बादशाहों का शहर क्यों? क्योंकि यहाँ के लोग जो हैं वो बड़े मेहनती होते हैं। यानी कि पहाड़ों के ऊपर चीज़ों का निर्माण करना, इमारतों का निर्माण करना, पहाड़ों के ऊपर संकरी रास्तों का निर्माण करना, संकरे यानी कि पतले पतले रास्ते। पहाड़ पे आप ये डबल वे हाईवे तो नहीं बना सकते ना, पहाड़ पे पतले रास्ते ही बनाने पड़ते हैं, ठीक है। तो पहाड़ पे एक पूरा शहर बना लेना, देखो मैदानी इलाकों में शहर बनाना या सभ्यता सिविलाइजेशन बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। आपको क्या करना है, बस आपको अच्छे संसाधन चाहिए, अच्छे लोग चाहिए, आप कर सकते हो। पर पहाड़ी इलाकों में जहाँ पे ऊंचाई ऊंचाई है, ढलाई है, ऊंचाई है, ढलाई है, ऐसे इलाकों में चीज़ों को बनाना बहुत मुश्किल है। पर यहाँ के लोगों ने पहाड़ काट करके मंदिर बनाए हैं, यहाँ के लोगों ने पहाड़ों के ऊपर काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें बताई है, बनाई हैं। अब इन चीज़ों को बनाने के लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए गैंगटॉक को लेखिका ने मेहनतकश बादशाहों का शहर कहा है। अब जिस रात का विवरण किया गया है कि रोशनी की झालर यानी कि आसमान से चांद तारे लटक रहे हैं, इस रात में सब लोग जो हैं खो गए हैं, ठीक है। और लेखिका जो है अपनी बालकनी में घर के बाहर रात में ये सब देख रही होती है, और वो बस बालकनी में जब ये सारी इतना सुंदर नज़ारा देख रही होती है तो वो सिर्फ उनके होठ अपने आप सकपका जाते हैं और वो गाती है साना साना हाथ जोड़ी। वह हाथ जोड़ करके प्रार्थना कर रही है कि मेरा सारा जीवन अच्छाइयों को समर्पित हो। अच्छा यानी कि ये नहीं कि आज क्या अच्छा है कल क्या अच्छा है, जो सत्य है वो हमेशा सत्य रहेगा, जो आज अच्छा है वो हमेशा अच्छा रहेगा, है ना। माँ की डांट, पिता की लात, है ना, <laughs> ये बाद में बुरी नहीं लगेगी, बाद में और अच्छी लगेगी। बाद में जब हम भी इन चीज़ों के बारे में सोचते हैं तो हंसी आती है, मुस्कुराहट सी छा जाती है चेहरे के ऊपर, है ना। तो आज जो अच्छा है वो हमेशा अच्छा रहेगा। तो आप ये अच्छे को ये मत देखो कि आज मेरे मार्क्स अच्छे आ गए तो अच्छा है, मार्क्स बुरे आ गए तो बुरा है। थोड़े बड़े लेवल पे सोचो ना, क्योंकि ये जो चैप्टर्स आपके सिलेबस में डाले गए हैं ना, आपकी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए भी डाले गए हैं। और अगर बच्चों की पर्सनल डेवलपमेंट नहीं होती, बच्चे डिप्रेस्ड रहते हैं, तो इसमें CBSE तो निकल जाएगी कि हमने अच्छे चैप्टर्स डाले थे। फिर ये टीचर्स की फॉल्ट हो जाती है कि टीचर्स कभी चैप्टर को पढ़ा नहीं पाए, सिर्फ फैक्ट्स बता करके चले गए आपको, ये शहर इतनी ऊंचाई पर है, अरे क्या फर्क पड़ता है, वो तो कोई भी गूगल कर सकता है। इसमें सीखा क्या आपने? इसमें आप ये सीख सकते हैं यहाँ पे कि अच्छाई का असली मतलब ये होता है कि जब आप अंदर से खुश हो, बस हैप्पीनेस is equal to अच्छाई, खुशी ही अच्छाई है। तो लेखिका खुश होने की प्रार्थना कर रही है, मेरा जीवन अच्छाई को समर्पित हो, यानी कि मैं हमेशा खुश रहूं और मेरे आसपास के लोग खुश रहे, क्योंकि अगर आप खुश हैं तभी तो आप लोगों को खुशी बांटोगे। जो आदमी खुद देवदास बना हुआ है वो दूसरों को कैसे खुशी बांट सकता है। अब लेखिका जो है, ये तो रात का समय होता है, अब लेखिका फिर बालकनी से वापस अपने होटल में जहाँ रुकी होती है, गैंगटॉक में एक होटल में वो रुकी होती है, आ, किसी होटल में, और फिर वो रात को वापस अपने बिस्तर पे चली जाती है सोने के लिए। सुबह उठते ही वो जल्दी सुबह उठती हैं और भागते ही वो तुरंत बालकनी की ओर जाते हैं, जाती हैं लेखिका, यानी कि जल्दी सुबह उठती हैं और उठते ही जैसे सूरज की थोड़ी रोशनी आ जाती है वो वापस बालकनी में भाग के जाती हैं, उसी बालकनी में जहां से कल रात को उन्होंने तारों को देखा होता है और प्रार्थना की होती है कि मेरा जीवन अच्छाई को यानी कि प्रसन्नता को समर्पित हो। अब होता क्या है, वो बालकनी में भाग के जाती है। वो क्यों भाग के जाती है? क्योंकि उनसे किसी ने कहा था कि सुबह सुबह, दोपहर या फिर आ, मतलब 10-11 बजे नहीं, सुबह सुबह यानी कि अर्ली मॉर्निंग को, भोर में जिसे कहा जाता है हिंदी में, सुबह सुबह यहाँ से आप कंचनजंगा को देख सकते हैं। कंचनजंगा जिनको नहीं पता वो हिमालय की थर्ड बिगेस्ट पीक है, यानी कि हिमालय की तीसरी सबसे बड़ी चोटी जो है कंचनजंगा है। वो बहुत ऊंचाई पर है तो आप बहुत दूर से उसको देख सकते हैं। आजकल तो बहुत पोल्यूशन वगैरह बढ़ गया है तो आजकल तो इतना पॉसिबल नहीं है ये, पर उस समय जब लेखिका ने यानी कि 90-80 के दशक में जब ये पार्ट लिखा तब ये संभव था, ठीक है। तो ये गई, लेकिन होता क्या है कि कंचनजंगा इन्हें दिखा नहीं क्योंकि बादलों ने अपने किवाड़ खोले नहीं। लेखिका ने इसको इस तरीके से लिखा है कि बादलों के कपाट ठाकुर जी की कपाट की तरह बंद रहे। कपाट यानी कि दरवाजे, ठाकुर जी यानी कि भगवान श्री कृष्ण या भगवान की बात हो रही है, है ना, कि जैसे भगवान के मंदिर के द्वार बंद होते हैं तो आप भगवान के दर्शन नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हिमालय को भगवान कहा गया है और बादलों को कपाट कहा गया है, ठीक है, कि जैसे मंदिर के दरवाजे बंद हैं, है ना, तो उसी तरीके से हिमालय जो है वो एक मंदिर की तरह है जिसपे भगवान वास करते हैं, या हिमालय ही भगवान है, आप ऐसा कह सकते हैं।
और वो कपाट क्या है? वो बादल है जो जिन्होंने ढक दिया है। जैसे मंदिर के दरवाजे बंद है तो आप ईश्वर को नहीं देख सकते, वैसे बादल है ना, बहुत सारे बहुत सारे आसमान में बादल है, तो आप दूर से कंचनजंगा को नहीं देख सकते। इस इमेज में तो देख सकते हैं, पर मानो इतने सारे फॉगी बादल हो तो आप नहीं देख पाएंगे। तो लेखिका को बड़ा अफसोस हुआ। अभी लेखिका इतना उत्सुक क्यों थी बर्फ देखने के लिए? दरअसल ये कंचनजंगा इसलिए देखना चाहती थी क्योंकि ये बर्फ भी देखना चाहती थी, क्योंकि इन्होंने बर्फ से लदे पहाड़ कभी नहीं देखे थे। देखिए ये 80 और 90 के दशक की बात है, तब नेटफ्लिक्स या हॉलीवुड फिल्में इतनी फेमस नहीं थी, या आप टीवी वगैरह इतना नहीं चलता था। ये तो जब रामायण महाभारत बन रही थी तब की बात है, रिलीज भी हो गई होगी। तो तब लोगों को ने ये सब सुना नहीं था कि अमेरिका लंदन जैसे देश है जहाँ पे मतलब बर्फ से लदे, बर्फबारी बहुत कम लोगों को देखने मिलती थी, सिर्फ पहाड़ी इलाके के लोग देख पाते थे। तो लेखिका क्योंकि समतल या मैदानी इलाकों से आई थी तो उनको बर्फबारी देखनी थी, उन्हें बर्फ से लदे पहाड़ देखने थे, इसलिए वो बहुत उत्सुक थी, पर बादलों की वजह से वो देख नहीं पाई। अभी ये गैंगटॉक से दरअसल जा रहे थे युमथांग, है ना, या ये युथांग लिखा है पर दरअसल ये गलती है, युमथांग जो है सही नाम है, यहाँ पे बीच में एक म आना चाहिए यू के बाद, ठीक है। एनीवेज ये लोग गैंगटॉक से युमथांग जा रहे थे। अब गंगटोक से युमथांग एक सौ उनचास किलोमीटर यानी कि 149 किलोमीटर दूर था। युमथांग का मतलब होता है घाटियां। आप सिर्फ फिलहाल मेरे शब्दों की ओर ध्यान दीजिए। युमथांग, देखिए यहाँ पे युमथांग की घाटी, एक घाटी का जिक्र भी किया गया है। घाटी किसे कहते हैं कि चारों तरफ पहाड़ हो और बीच में जमीन हो। <laughs> देखो कितना सुंदर होगा ना, सोच करके देखो ना कि हवा बह रही है, हर तरफ पहाड़ दिख रहे हैं और बीच में एक मैदान है लंबा सा, उसे हम घाटियां कहते हैं। तो युमथांग जो है, युमथांग जो है नेपाली भाषा में उसका मतलब घाटियां होती हैं। तो युमथांग में कई सारी घाटियां हैं जो कि गैंगटॉक से एक सौ उनचास किलोमीटर दूर था, वो उसी दिशा में जा रहे थे। जब वो जा रहे थे युमथांग के लिए तो रास्ते में उन्होंने देखा कि एक कतार से कई सफेद बौद्ध पताकाएं लगी हुई हैं। अब मैं आपको एक और इमेज दिखाता हूं। ये जो पताकाएं आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये सारी जो है ये बौद्ध पताकाएं हैं। बौद्ध पताकाओं की क्या विशेषता होती है? बौद्ध पताकाओं के ऊपर जो है कुछ मंत्र लिखे होते हैं, ठीक है, कुछ अच्छी अच्छी प्रार्थनाएं लिखी होती हैं। तो ये तो रंग बिरंगी पताकाएं हैं। जब लेखिका जा रही होती है ना, यानी कि वो गैंगटॉक से युमथांग जा रही होती है, 149 किलोमीटर्स का सफर उन्होंने शुरू ही किया होता है, तब घाटियों में देखती हैं कि कई जगह पर बहुत सारी श्वेत पताकाएं, सफेद पताकाएं लगाई हुई हैं, ठीक है। उन पताकाओं पे कुछ कुछ लिखा हुआ है छोटे छोटे बारीक अक्षरों में, पर लेखिका वो पढ़ नहीं पा रही। तो ये जो श्वेत पताकाएं हैं ये बौद्ध धर्म में तब लगाते हैं जब किसी का निधन हो गया हो। और रंग बिरंगी पताकाएं, रंग बिरंगी पताकाएं तब लगाते हैं जब कोई शुभ काम की आप शुरुआत कर रहे हो। जैसे कि हो सकता है कि आप कोई नया बिजनेस डाल रहे हो, कोई व्यापार कर रहे हो, उद्योग के क्षेत्र में कुछ कर रहे हो, राइट। ये बौद्ध धर्म की मान्यता होती है। एक मान्यता तो ये है कि अगर किसी की मृत्यु हो जाए तो किसी भी पवित्र स्थान या पहाड़ पर 108, नंबर इंपॉर्टेंट है, 108 श्वेत पताकाएं लगाते हैं, ठीक है। और इन पताकाओं को उतारा नहीं जाता है, ये अपने आप ही नष्ट हो जाती हैं, हवा से बहकर उड़ जाती हैं, कोई इन्हें उतारता नहीं है, इन्हें उतारना अच्छा नहीं माना जाता, इन्हें लहराने दिया जाता है हवा में, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट डिटेल मैं आपको बताना भूल गया कि लेखिका इस यात्रा पर अकेली नहीं है, लेखिका के साथ दो महत्वपूर्ण लोग हैं। एक कौन है? एक उनका ड्राइवर। लेखिका ने एक जीप हायर की है, उस जीप का जो ड्राइवर है उसका नाम है जितेन नार्गे। जितेन नार्गे एक नेपाली युवक है और वो उनका गाइड भी है। लेखिका के साथ लेखिका की एक सहेली, एक दोस्त भी है जिनका नाम मणि है, और यात्रा गैंगटॉक से कटाऊ की ओर जा रहे हैं, यानी कि इंडिया से नेपाल जा रहे हैं, और इनका गाइड जो है वो भी नेपाली है, ठीक है। अब इनका पहला पड़ाव जो है वो युमथांग है, यानी कि गैंगटॉक से पहले युमथांग जाएंगे और यहाँ से फिर वो अपनी आगे की जर्नी कटाऊ के लिए शुरू करेंगे। तो युमथांग जो है गैंगटॉक से 149 किलोमीटर दूर है, एक सौ उनचास किलोमीटर। उस जर्नी में सबसे पहला पड़ाव लेखिका ये देखती हैं कि कुछ बौद्ध पताकाएं हैं, है ना, बौद्ध पताकाएं लहरा रही हैं। बौद्ध पताकाओं की क्या विशेषता होती है मैं आपको बता चुका हूं, अब आगे समझते हैं, ठीक है। जब ये लोग रास्ते में और आगे जा रहे होते हैं तो एक ऐसा पड़ाव भी आता है जब जितेन नार्गे एक खास पत्थर दिखाता है जो एक स्मारक की तरह होता है, एक मॉन्यूमेंट की तरह, छोटा पत्थर नहीं होता, बड़ा सा पत्थर, एक चट्टान आप कह सकते हैं। एक पहाड़ पे एक बड़ी सी चट्टान होती है और वो जितेन नार्गे कहता है कि देखिए ये जो चट्टान है ना, ये नेपाली सभ्यता में बहुत बड़ा स्मारक है, क्योंकि ये चट्टान जो है ये नेपाल की दो महत्वपूर्ण जातियां लेप्चा और भूटिया, इन दोनों के बीच के शांति समझौते का सबूत है, या शांति, शांति समझौते का स्थल है कि इसी चट्टान के पास इन दोनों जो बड़ी जातियां थी नेपाल की, लेप्चा और भूटिया, इन दोनों के राजा और इन दोनों के लोग आए थे और यहीं पे शांति समझौता हुआ था। और साथ ही साथ जब वो और आगे जाते हैं तो एक कुटिया के अंदर, यानी कि एक छोटे से घर के अंदर, क्योंकि जीप जो है जगह जगह पे रुक के जा रही होती है, तो एक जगह गाड़ी रोकता है और फिर वो चट्टान दिखाता है, और वहीं पे वापस गाड़ी में लौटने से पहले रास्ते में कुछ घर होते हैं, तो उनमें से एक घर के अंदर लेखिका देखती है कि वहाँ पे कुछ बौद्ध चक्र होते हैं, जैसे आप इस इमेज में देख सकते हैं, ठीक है, ऐसे स्क्रोल्स की तरह होते हैं, ठीक है, तो इनको बौद्ध चक्र कहा जाता है, ठीक है। और ऐसा माना होता है, बौद्ध चक्र नहीं, इनके माफ कीजिए धर्म चक्र है, ये बौद्ध धर्म के चक्र है, इसलिए कुछ लोग इन्हें बौद्ध चक्र भी कहते हैं, पर इन्हें धर्म चक्र कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है कि इन, इन्हें घुमाने से आपके सारे पाप जो हैं वो धुल जाते हैं। तो जब लेखिका पहली बार ये सुनती है कि वाकई क्या सिर्फ एक चक्र घुमाने से, जिसे ये धर्म चक्र कहते हैं या जिसे आप बौद्ध चक्र भी कह सकते हैं, क्या सिर्फ ये धर्म चक्र घुमाने से किसी के पाप धुल जाते हैं, लेखिका को बड़ा आश्चर्य होता है। पर अब वहां की मान्यता तो यही है और लेखिका भी कहीं ना कहीं इस बात को मान लेती है। और तब लेखिका ये वाकई सोचती है कि यार चाहे मैदानी इलाका हो या पहाड़ी इलाका हो। देखो मैदानी इलाके और समतल इलाके एक ही मतलब होता है। समतल यानी कि तला समान, यानी कि प्लेन लैंड हो, ठीक है, और पहाड़ी इलाके यानी कि प्लेन लैंड नहीं है, चोटियां हैं, है ना। एनीवेज, तो लेखिका ये कहती है कि चाहे आप हिंदुस्तान में कहीं पर भी चले जाए, किसी पहाड़ी क्षेत्र में चले जाए या नॉन पहाड़ी क्षेत्र या फिर किसी मैदानी क्षेत्र में चले जाए, एक चीज जो आपको हर जगह मिलेगी वो है आस्था। और फिर लेखिका ये भी कहती है आगे कि इस पूरे देश की आत्मा का गुण एक ही है और आस्था है वो गुण। बहुत लोग पता है आस्था को गलत तरीके से देखते हैं, जबकि लेखिका भी ये कहती है कि आस्था दिखाना हर किसी के बस की बात नहीं है। ये कह देना कि मैं नास्तिक हूं, मैं किसी देवी देवता में नहीं मानता, बड़ा आसान है, क्योंकि आस्था दिखाना और आस्था अपने अंदर जगाना हर किसी के बस की बात नहीं। वो कहते हैं ना, डिवोशन is like charity. आस्था जो है वो दान और दक्षिणा की तरह होता है, हर किसी में देने की हिम्मत नहीं होती, है ना, कि देना होता है। जैसे कि ऐसे भी लोग इस सभ्यता में हुए हैं कि अगर उनसे उनका चर्म मांग लिया गया, चमड़ा मांग लिया गया, उनके शरीर का हिस्सा मांग लिया गया, तो वो भी उन्होंने काट करके दिया है। तो ये देना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, ठीक है। लेना तो बहुत आसान है, आप किसी से भी मिलो, किसी की भी आंखों में देखो और पहला ही सोच आपके दिमाग में आए, पहला ही थॉट आपके माइंड में आए कि इससे कैसे मेरा कुछ फायदा हो जाए। तो ये लेना बहुत आसान होता है, पर वो कहते हैं ना, जिस प्रकार दान दक्षिणा करना मुश्किल है, उसी तरीके से आस्था जगाना अपने अंदर ये बहुत मुश्किल है। तो आस्था हर किसी के बस की बात नहीं है। तो ये जो नास्तिक लोग हैं, मुझे इनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं इनकी रिस्पेक्ट करता हूं, पर जो आस्तिक लोग हैं इनकी रिस्पेक्ट भी जरूर करनी चाहिए, ठीक है। अब जब ये लोग और आगे बढ़ रहे होते हैं तो ऊंचाई से लोग जो है बहुत छोटे छोटे दिखाई पड़ रहे होते हैं, ठीक है। और जो लोगों के घर होते हैं वो तो ऐसे पेड़ पौधों के बीच में ताश के घर जैसे, ताश के घर यानी कि बहुत कमजोर से घर एकदम से, कि मानो अभी तेज हवा उठेगी, छोटा सा घर है उड़ जाएगा, लेकिन वो घर बड़े हैं, वो क्योंकि पहाड़ से ये लोग ऊपर से देख रहे हैं तो चीजें जो हैं बहुत छोटी छोटी इनको दिखाई दे रही हैं। और ये जो सुंदरता का रूप जो होता है वो पल पल बदल रहा है, पल पल सुंदरता का रूप जो है वो बदल रहा है, ठीक है। और फिर ये हिमालय के जो भी रास्ते हैं बड़े घुमावदार रास्ते हैं, ठीक है। और धीरे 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 आप देखेंगे तो हिमालय जो है वो विराट होता जा रहा है, कि जैसे जैसे आप पास पहुंच रहे हैं हिमालय जो है वो बड़ा होता जा रहा है, ठीक है, धीरे धीरे, क्योंकि अब ये हिमालय के धीरे धीरे और पास पहुंच रहे हैं। अब रास्ते में क्योंकि इतना अच्छा मौसम है, हवा इतनी अच्छी चल रही है, सब कुछ इतना अच्छा है, तो सब लोग गा रहे होते हैं सुनहरा सफर और ये मौसम मौसम हसीन। मैं इतना अच्छा गायक तो नहीं हूँ, पर लेखिका जो होती है वो नहीं गा रही होती है। मतलब लेखिका जो होती है वो किसी ऋषि की तरह मौन धारण करके बैठी होती है, ठीक है। यानी कि वो वहाँ का वातावरण इतना अच्छा था कि लोग बहुत खुश हो जाते हैं, है ना। आप सच में कभी अगर वाकई कभी जाना चाहे या हिल स्टेशन ना भी जा पाए ना, तो सुबह सुबह तीन चार बजे उठ करके कभी बालकनी में ही आ जाओ और लंबी सांस लेकर के बस देखो आसपास, देखने के लिए कुछ होगा नहीं, बस आसमान में देखो, बहुत अच्छा लगेगा बच्चों। तो पॉइंट यहाँ पे ये है कि बाकी लोग तो खुश होकर गाना गा रहे होते हैं, सुहाना सफर मौसम हसीन, पर लेखिका कोई गाना नहीं गा रही होती, वो ऋषि मुनि की तरह शांत बैठी होती है। आसपास की सुंदरता ही इतनी अच्छी होती है कि सुंदरता जो है वो उनको विचारहीन कर देती है, यानी कि उनके मन में कोई थॉट ही नहीं आ रहा होता है। लेखिका बस यही सोच रही होती है कि कैसे कैसे भी करके ये सारा दृश्य जो है मैं अपनी आंखों में कैद कर लूं। देखो ये 80 और 90 के दशक की बात है, जब फोटो कैमरास इतने नहीं हुआ करते थे, तो अब कहाँ फोटो खींचेंगे, तो ये लोग इतने कैमरास लेके गए नहीं थे। आजकल तो लोग फटाफट फोन लेकर के फोटोज खींचते हैं, हालांकि उन फोटोज को कभी ध्यान नहीं देते, कभी स्टेटस अपडेट करना हो तो देख लेते हैं, नहीं तो फोन फोटोज ऐसी ही पड़ी रहती हैं। क्योंकि आजकल क्या है कि बहुत इजीली फोटोज खींच सकते हैं तो उनकी वैल्यू भी कम हो जाती है। पर एक ऐसा समय जब फोटोज बहुत बड़ी चीज थी, जब फोटोग्राफर्स भी बहुत डर डर के फोटो खींचते थे, क्योंकि उनको ये डर था कि यार रील जल्दी खत्म ना हो जाए, रील महंगी है। आजकल तो फोन में इतनी मेमोरी है, डिजिटल फोटोग्राफ से कितने भी खींच लो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो लोग ऐसे ही फोटो खींचने लगते हैं। और देखिए हर चीज़ में पॉजिटिव चीज़ें भी होती है, नेगेटिव चीज़ें भी होती हैं। एनीवेज पॉइंट यहाँ पे है, तो लेखिका के उस समय फोटो कैमरा इतने होते नहीं थे, तो लेखिका चाह रही थी ज्यादा से ज्यादा दृश्य मैं देखूं और अपने अंदर कैद कर लूं क्योंकि इतना अच्छा है और दोबारा क्या पता मुझे यहाँ आने का मौका ना मिले। उन्होंने यानी कि लेखिका ने जीप की खिड़की से अपना सर बाहर निकाला तो उन्होंने आसमान को छूते पर्वत शिखरों को देखा <laughs> और दूध की तरह बहती नदियों की धारा। अब अब आप इस इसको ही देखिए, इस पहाड़ को कितना वाइट है, एकदम दूध की तरह श्वेत है बिल्कुल, ठीक है। और ये जो हिमालय जो था, जो दूध की तरह जो पर्वत थे, उससे नदियां बह रही हैं। तीस्ता नदी जो है दूर से इन्हें दिखाई देती है, जो चांदी की तरह कौंध रही है। कौंध रही है यानी कि चमक रही है। चांदी की तरह क्यों? क्योंकि अभी सुबह सुबह का वक्त है, तो पूर्व दिशा से जो रोशनी है वो उस पर पड़ रही है। तो सूरज की सुबह सुबह की रोशनी जब दूध जैसे पानी पर पड़ती है तो वो दूध जैसा पानी यानी कि सफेद पानी चांदी की तरह चमकने लगता है, बहुत तेज। तो उनको लगता है ये पूरी चांदी की नदी है, है ना। <laughs> इतना अच्छा है। और इसे देख करके लेखिका मन ही मन जो है वो जो एक गीत जो मैंने शुरू में बताया था, हाँ ये मेरे नगपति मेरे विशाल, ये पूरा गीत आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये तो मैंने ऐसे ही डाल दिया है। रामधारी सिंह दिनकर जी का एक गीत है। पर लेखिका जो है हिमालय के सौंदर्य को देख करके मन ही मन खाली ये दो लाइन गुजार अपने मन में गुनगुनाती है, मेरे नगपति मेरे विशाल। नगपति यानी कि नग यानी कि पहाड़, पति यानी कि राजा। तो पहाड़ों में राजा कौन है? हिमालय। तो मेरे नगपति मेरे पहाड़ों के राजा, मेरे विशाल, मेरे विशाल पहाड़ों के राजा। विशाल आध्यात्म के दृष्टिकोण से, विशाल कद के दृष्टिकोण से भी।
तो हमारी जो लेखिका है उन्होंने ये गीत गा करके, मेरे नगपति मेरे विशाल, ये गीत गा करके हिमालय के प्रति अपना सम्मान व्यक्त किया। साथ ही साथ एक ऐसा समय भी आया जब गाड़ी फिर एक जगह रोक दी गई और सेवन सिस्टर्स वाटरफॉल, यानी कि सात नदियां एक साथ झरने के रूप में गिर रही थी। तो सेवन सिस्टर्स वाटरफॉल के पास यहाँ पे गाड़ी रोक दी गई। तो सेवन सिस्टर्स वाटरफॉल जो पॉइंट है वहाँ पे जब आप जाएंगे तो वहाँ पे काफ़ी प्रसिद्ध झरना है, ठीक है। अब सब लोग वहाँ पे तस्वीरें थोड़ी थोड़ी निकालने लगे थे। देखिए, मैंने ये ज़रूर कहा कि उस समय फ़ोटोज़ लोग कम खींचते थे, पर सब लोग उतना यूज़ नहीं करते थे, और मैंने कहा कि उस समय बहुत सोच समझ करके फ़ोटोज़ खींची जाती थी। तो कुछ जो अमीर लोग हैं जो अफोर्ड कर सकते हैं और जिनके पास मतलब जो फ़ोटो कैमरास लेके आए थे अपने साथ, वो फ़ोटो खींच रहे थे। पर लेखिका इस इस बात का जिक्र पाठ में नहीं किया गया है कि लेखिका फ़ोटो कैमरा लेके गई थी या नहीं लेके गई थी। पाठ में सिर्फ इतना लिखा गया है कि लेखिका चाहती थी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें अपने हृदय में, अपनी आंखों में, अपने अंदर, अपनी आंखों के अंदर कैद कर ले। तो बाकी लोग जो है वहाँ उतर के, जो उनके पास उस समय पुराने ज़माने के जो कुछ कैमरास थे उनसे वो कुछ फ़ोटोज़ खींचने लगे, है ना, उस सुंदर दृश्य की, उस सुंदर झरने की। पर लेखिका ने ऐसा कुछ नहीं किया। मतलब लेखिका जो है वो आराम से किसी अभिशापित राजकुमारी की तरह, यानी कि किसी को श्राप दे दिया जाता है ना, राजकुमारी क्यों, राजकुमार क्यों नहीं, लेखिका स्त्री है, लेखिका पुरुष होती तो राजकुमार होता, है ना, लेखिका स्त्री है तो उन्होंने राजकुमारी कहा। अभिश्रापित यानी कि श्राप किसी को दे दो तो कितना मायूस हो जाएगा, कितना दुखी हो जाएगा ना, यार मुझे श्राप मिल गया, अब क्या होगा पता नहीं, वो चुप रहेगा, किसी से बात नहीं करेगा, मायूस सा गुमसुम सा हो जाएगा या हो जाएगी। तो लेखिका भी कुछ कुछ वैसी ही हो गई थी। हालांकि वो गुस्से में या फिर बेचैन नहीं थी, उनका मन एकदम शांत था। पर अभिशापित इसलिए क्योंकि वो कुछ नहीं बोल रही थी, चुपचाप अपने में मन थी। लोग हंस रहे हैं, गुनगुना रहे हैं, बहुत खुश हो रहे हैं, पर लेखिका जैसे साधु की तरह संतोष में है, सब कुछ देख रही है, सब कुछ महसूस कर रही हैं, पर रिएक्ट नहीं कर रही। फिर वो जाती हैं उस झरने के पास और वहां जाकर के बैठ जाती हैं और अपने आप में खो जाती हैं उस झरने के संगीत के साथ। यानी कि जब झरना झर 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 झरना जब गिर रहा होता है, पानी की आवाज़ आ रही होती है, तो उस झरने के संगीत के साथ उन्हें अपनी आत्मा का संगीत सुनाई दे रहा होता है। और जैसे ही वो अपने पाँव जो है उस पानी में, झरना बह रहा है नीचे, तो वो पानी में डुबोती है तो वो अंदर तक भीग जाती है। मतलब इतना इतना अमेजिंग सेंस ऑफ रियलाइजेशन है, इतने कमाल की अनुभूति होती है, इतना ट्रेमेंडस एक्सपीरियंस, इतना कमाल का अनुभव होता है उनके अंदर कि वो उसे शब्दों में बयान नहीं कर पाती। इसलिए वो कुछ नहीं बोलती, सिर्फ चुप रहती हैं। तो वो एकदम भीतर तक भीग जाती है अपने अंदर से और बहुत खुश हो जाती है अंदर से।
बाकी लोग वो सिर्फ मजा कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं, है ना, पर वो उस खुशी को अंदर से समझ नहीं पा रहे। अभी खुश हैं, थोड़ी समय के बाद कुछ उनके साथ बुरा हो जाएगा, फिर दुखी हो जाएंगे। पर लेखिका ऐसी नहीं है, लेखिका सच में चीजों को महसूस कर रही है और एटर्नल हैप्पीनेस जिसको कहते हैं, अंदर तक भीग गई, यानी कि अंदर तक सब कुछ महसूस कर पा रही हैं। और फिर लेखिका को ऐसा भी प्रतीत होता है कि ये झरना जीवन की तरह है, ये झरना अनंत है। अनंत यानी कि ये झरना आज बह रहा है, आज से सौ साल पहले बह रहा था और भगवान की कृपा से सौ साल बाद भी बहेगा। तो ये झरना जैसे अनंत है, जीवन अनंत है, इसका कोई अंत नहीं है। ये जो छोटी सोच है ना, जो भगवत गीता में भी कहा गया है, है ना, कि शोक के योग्य नहीं उनमें कोई जिनके शोक में तू अकुलाए, है ना। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि ये जिनके शोक में तुम अकुला रहे हो, इनके ये इनमें से कोई शोक के योग्य नहीं है। इसलिए नहीं क्योंकि ये लोग पापी है, पर इसीलिए भी क्योंकि ये जीवन जो है ये संवेदनशील है, जीवन अनंत है। जैसे आत्मा, माफ कीजिए, जैसे मनुष्य वस्त्र बदलते हैं वैसे आत्मा तन बदलती है। तो ये जीवन का अंत सिर्फ तुम्हारी जन्म और मृत्यु से नहीं होता, जीवन मृत्यु के परे है और जन्म से पूर्व भी है, है ना। तो लेखिका को भी जीवन की अनंतता का आभास हो रहा होता है और लेखिका ये सब आभास में खो गई होती है अपने विचारों में, अपने अंदर से उन्हें बहुत तेज एक फीलिंग हो ही रही होती है इन सब चीज़ों की। तभी एकदम से जितेंद्र नार्गी गाइड जो है उनको आवाज़ देता है, अरे मधु जी, मधु जी आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए, यहीं पे नहीं रहना है आपको, यु, युमथान नहीं जाना है क्या, चलिए चलिए जीप में आ जाइए, जीप में आ जाइए। अब जब तुरंत गाइड ने बुलाया तो अब ये सारे नज़ारे तो उनके आत्मा को सुख देने वाले थे, पर फिर भी उन्होंने कोई बात नहीं, उन्होंने अपने पाँवों को उस झरने से बाहर निकाला और फिर वो वापस जीप में चली गई। तो जैसे जैसे जीप को लेकर के वो टेढ़े मेढ़े संकरी रास्तों से यानी कि पतले रास्तों से और ऊपर की तरफ जा रहे थे, तो वहां पे उनको लगा कि बादल धीरे धीरे सब कुछ जो है वो ढक रहे हैं, यानी कि आप और ऊपर जा रहे हैं ऊंचाई पे तो एयर की जो डेंसिटी है वो कम हो गई है, है ना, यानी कि वो कहते हैं ना ऑक्सीजन लेवल भी कम होने लगता है। पॉइंट यहाँ पे यह है कि हवा जो है वो और गहरी होने लगती है। रास्ते में फिर ये जैसे जैसे और ऊपर जा रहे होते हैं तो पेड़ जो है वो मोती जैसे चमकते हुए दिख रहे होते हैं और साथ ही साथ देखिएगा वो एक बोर्ड दिखता है जहाँ पे लिखा होता है थिंक ग्रीन। <laughs> यानी कि इसका मतलब होता है कि प्रकृति के बारे में भी सोचिए, अब आप ऊपर आ गए हैं, ये बहुत अच्छा प्रकृति का स्थल है, तो यहाँ पे गंदगी जो है फैलाना अच्छी बात नहीं है, तो गंदगी मत फैलाइएगा। तो एकदम से सृष्टि में कितने बदलाव हो रहे थे, नीचे बहते झरने, सामने उठती हुई धुंध, ऊपर मंडराते बादल, हवा में लहराते फूल, ये सारी चीजें एक साथ लेखिका को देखने मिलती है जैसे जैसे वो और ऊपर जा रहे थे हिमालय की ओर।
लेखिका को आगे ऐसा लगता है मानो समय के इस अपार धरा में <laughs> हमारा वजूद किसी तिनके की भांति बह रहा है, है ना। कि जो समय का जो समय की जो अपार धारा है, यानी कि ये जो वो कहते हैं ना कि जैसे गौतम बुद्ध ने भी अपने एक सरमन में या फिर सरमन में या फिर अपने एक उद्देश्य, अपने एक काफ़ी अच्छे प्रसिद्ध भाषण में, भाषण नहीं क्या कहा जा सकता उसको, अपनी एक शिक्षा में गौतम बुद्ध जी ने भी ये बात कही थी कि जीवन जो है वो पानी की तरंगे नहीं है कि पानी की तरंगे जो है वो कभी उठती है कभी बैठ जाती है, है ना, कभी ज़्यादा ऊपर उठती है कभी कम ऊपर उठती है। जीवन अपने आप में पानी ही है <laughs> जो हमेशा बहता रहता है। तो जैसे जैसे लेखिका ऊपर जा रही होती है उन्हें भी इस बात की अनुभूति होती है कि जीवन जो है बहुत बड़ा है और हमारा वजूद इस पूरी सृष्टि में एक तिनके का भी नहीं है। हम क्या अपनी प्रॉब्लम्स को इतना सीरियसली ले लेते हैं कि यार इतने मार्क्स नहीं आए, उतना ये नहीं हुआ, उतना वो नहीं हुआ, है ना, इतना सोचा था नहीं हुआ, लाइफ में इतना पैसे कैसे कमा पाऊंगा, लाइफ में बहुत टाइम वेस्ट कर दिया, और भी बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं, है ना। ऐसे भी बहुत लोग हुए हैं जिन्होंने फोर्टीज़, फोर्टी फाइव ने, फोर्टी फाइव में अपना करियर शुरू किया और उसके बाद फिर वो सक्सेसफुल हो गए। तो प्रॉब्लम्स तो होती हैं, पर उनको अगर सॉल्व करने का नज़रिया अच्छा है तो वो इतनी बड़ी नहीं लगती, है ना। और सॉल्व करने के लिए नज़रिए से ज़्यादा हिम्मत की ज़रूरत है, और वो कब आती है? जब जब आप इस बात को समझो, महसूस करो और इस बात को जान जाओ। इसी एज में जान जाओगे तो बहुत अच्छी बात है कि आपकी प्रॉब्लम्स नो मैटर what, आप कहाँ पर भी पैदा हुए हो, आपका फाइनेंशियल बैकग्राउंड, फैमिली स्टेटस कैसा है, फैमिली वाले कैसे हैं, आपकी प्रॉब्लम्स उतनी भी बड़ी नहीं है जितनी बड़ी आप उन्हें मान रहे हो या बना रहे हो। और अगर वो बड़ी है भी तो समाज और दुनिया के आगे कुछ नहीं है। तभी रास्ते में लेखिका जो है वो देखती हैं कि आ, कुछ पहाड़ी औरतें जो हैं उन्होंने अपने पीठ पे अपने बच्चों को बांध लिया है। थी कितनी अच्छी तस्वीर है। उन्होंने अपनी पीठ पर <laughs> अपने बच्चों को बांध लिया है और फिर वो काम कर रही हैं। जैसे मैंने आपको बताया था गैंगटॉक को मेहनत कश बादशाहों का शहर कहा गया है। हालांकि अभी ये लोग गैंगटॉक में नहीं है, गैंगटॉक से काफ़ी आगे निकल गए हैं युमथांग के लिए, लेकिन फिर भी मतलब ये पहाड़ी इलाके के लोग बहुत मेहनती होते हैं। तो पीठ पर टोकरियां बांधी थी जिन पे उनके बच्चे थे, है ना। और ये महिलाएं जो हैं ये अपना काम कर रही हैं, रास्ते जो हैं, क्योंकि देखिए पहाड़ पे जिन रास्तों का इस्तेमाल करके लेखिका और उनके साथी जीप से हिमालय की ओर, युमथांग और कटाऊ की ओर जा रहे हैं ना, इन रास्तों को इन्हीं लोगों ने बनाया है, क्योंकि ये स्त्रियां बहुत संघर्ष कर रही हैं, संतोष से अपना पूरा जीवन बिता रही हैं। तो लेखिका कुछ समय के लिए सोचती हैं कि इन खूबसूरती के बीच जीवन का संघर्ष भी है कि हाँ यार, ये आसपास की वादियां बहुत खूबसूरत हैं, नदियों का पानी बहुत अच्छा है, पर जीवन अनंत है, जीवन मृत्यु से खत्म नहीं होता, पर जीवन में संघर्ष भी जरूर है कि जब तक जियोगे संघर्ष तब तक रहेगा। अगर ऐसा लगता है कि सफल हो गए, करोड़पति बन गए तो संघर्ष कम होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। शहर में मुकेश अंबानी जैसा जीवन बताओ या गांव में गृहस्थ बाल गोविंद भगत जैसा जीवन बताओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, संघर्ष हर जगह है। ये पाठ भी यही संदेश दे रहा है। स्त्री जो शब्द होता है ना, उसका मतलब होता है टू एक्सपैंड, जिनको नहीं पता, स्त्री यानी कि एक्सपैंड करना, स्त्री यानी कि विशाल होना। <laughs> तो लेखिका देखती हैं कि ये लोग जो हैं, ये महिलाएं जो हैं, इतनी इतनी मेहनत कर रही हैं, है ना, बच्चों को लेकर के पत्थर तोड़ रही हैं और रास्ते बना रही हैं। तो वहीं पे बीआरओ का एक एम्प्लॉय होता है, बीआरओ यानी कि बोर्ड रोड ऑर्गेनाइजेशन, ये एक सरकारी संस्था है जो पहाड़ों पर सड़क सड़क बनवाने का काम करते हैं। तो बीआरओ की एक एम्प्लॉय से यानी कि एक कर्मचारी से लेखिका पूछती हैं कि ये लोग क्या कर रहे हैं, मतलब पत्थर वत्थर क्यों तोड़ रहे हैं। तो वो एम्प्लॉय या वो कर्मचारी उन्हें बताता है, मैडम जिन रास्तों से आप ये पहाड़ी इलाकों का इतना मज़ा ले रहे हैं, आपके दोस्त गाने वाने गा रहे हैं, है ना, जिन रास्तों का इस्तेमाल करके आप इन दृश्यों का आनंद ले रहे हैं, इन रास्तों को इन्हीं लोगों ने बनाया है और इन्हीं रास्तों को बनाने का कार्य हो रहा है, ठीक है। और ये बहुत ही जोखिम भरा काम है, कई लोगों के प्राण भी चले जाते हैं। आप देखो, आप कई हजारों फीट की ऊंचाई पे रास्ते बना रहे हो, थोड़ी सी भी गलती और आप नीचे गिरे तो बहुत प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, ठीक है। और लेखिका जब ये बात सुनती है ना, तो वो और कुछ बोल नहीं पाती, वो चुप, एकदम से चुप हो जाती है और कुछ सोचने लगती हैं। और वो कर्मचारी भी वहां से चले जाता है और तभी वो देखती हैं कि एकदम से महिलाएं जो हैं ये हंसने लगती है <laughs> कि ये जो महिलाएं हैं जिन्होंने अपने पीठ पर अपने बच्चों को बांधा होता है, जो पत्थर तोड़ रही होती है, पत्थर तोड़ना मेहनत का काम है, हो सकता है उनमें से किसी एक ने कोई जोक मारा हो या फिर कोई अच्छा वृतांत बना बताया हो और सब हंसने लगती है। तो लेखिका भी मन ही मन मुस्कुराने लगती है और समझ जाती है कि जीवन में संघर्ष है, खूबसूरती है, जीवन में संघर्ष है, पर सुख भी है। अगर आप चाहो तो सुखी रह सकते हो बच्चों, समझ पा रहे हो ना। अब जब लेखिका इनको देखती है ना, तो लेखिका को एक और चीज़ याद आती है कि लेखिका ने पालम के जंगलों में देखा होता है ये चीज़, पालम और गुमला के जंगलों में देखा होता है कि जो आदिवासी महिलाएं हैं, ये तो पहाड़ी औरतें हैं, ये लोग तो पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं, जंगलों में जो आदिवासी औरतें रहती हैं ये भी अपने पीठ पर बच्चों को बांध करके पूरा दिन घूमती रहती हैं, ठीक है, भोजन की तलाश में। और इनके पाँव जो हैं कई बार सूज जाते हैं, सूज जाते हैं, इतना चलते हैं, इतने सारे नुकीले पत्थरों के ऊपर से ये लोग चल के जाते हैं कि पाँव सूज जाते हैं। तो लेखिका को ये बात इसलिए याद आती है कि इसी तरह की सूजन जो है इन पहाड़ी औरतों के पाँवों में भी लेखिका को देखने के लिए मिलती है, जो पत्थर तोड़ रही होती हैं, है ना। तो ये जो जीवन है ना बच्चों, ये हर जगह एक ही सा है, संघर्ष हर जगह है। मेंटल लेवल पे कहीं संघर्ष ज़्यादा है, फिजिकल लेवल पे कहीं संघर्ष ज़्यादा है, कहीं कहीं स्पिरिचुअल लेवल पे भी संघर्ष ज़्यादा है। आप चाहे अमेरिका में पैदा हुए होते, इंडोनेशिया में पैदा हुए होते, संघर्ष तो है।
लेकिन जैसा मैंने कहा, इनकी तरह आप खुश भी कभी भी रह सकते हो। तो लेखिका ये सब देख रही होती है, तभी जितेंद्र नार्गे उनसे कहता है कि अरे मैडम, ये तो मेरे देश के आम लोग हैं, इनको तो आप कभी भी देख लेंगे, आप नेपाल ही तो चल रहे हैं, हम लोग कटाओ वहाँ तो बहुत लोग देखने के लिए मिलेंगे, आप ये इन औरतों को, ये मेरे देश की जनता को क्या देख रही हैं, आप चलिए चलिए और आगे बढ़िए, आप तो पहाड़ी जि, जिस चीज़ के लिए आपने इतने पैसे खर्च किए हैं पहाड़ की सुंदरता देखने के लिए, आप उसको देखिए ना। पर लेखिका मन ही मन मुस्कुराती हैं और कुछ कहती नहीं। लेकिन लेखिका एक चीज़ ज़रूर सोचती है कि ये लोग जो हैं कितना अधिक देकर कितना कम लेते हैं, यानी कि कितना ज़्यादा दे रहे हैं। इन लोगों के वजह से रास्ते बनाए गए, उन रास्तों की वजह से और लोग जो हैं पहाड़ी सुंदरता देख पा रहे हैं, समाज का कल्याण हो रहे हैं, ये लोग संस्कृत हैं और संस्कृति को आगे बढ़ा रहे हैं। पर ये जो लोग हैं ये कुछ ले नहीं रहे समाज से बदले में। ये लेखिका के जो दोस्त वगैरह है ये लोग थोड़ी जाके इनको कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं या कुछ पैसे वैसे दे रहे हैं। ना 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 ना, तुम्हारी जान जाए कोई बात नहीं, जो थोड़ी बहुत तुमको पगार मिलती है रहो, अपना परिवार का पालन पोषण करो। तो लेखिका को लगता है कि हाँ यार, कि इंसानियत खत्म नहीं हुई है, आज भी लोग जो हैं जो प्रसन्न रहने से ज्यादा दूसरों के कल्याण के बारे में सोचते हैं। अब लेखिका जैसे जैसे और ऊंचाई पर जाती हैं तो देखती हैं कि सात आठ साल के बहुत सारे छोटे छोटे बच्चे, बारह पंद्रह साल के भी नहीं है, मेरे और आपकी उम्र के भी नहीं, बहुत छोटे छोटे बच्चे, सात आठ साल के बच्चे जो हैं उनसे लिफ्ट मांग रहे होते हैं। <laughs> तो ये बच्चे हर दिन जो है तीन साढ़े तीन किलोमीटर सीधा रास्ता चल के नहीं, पहाड़ चढ़ करके, ज्यादा एनर्जी लगती है पहाड़ चढ़ने में, डिस्टेंस सेम है पर पहाड़ चढ़ने में ज्यादा एनर्जी लगती है। तो ये बच्चे तीन साढ़े तीन किलोमीटर पहाड़ चढ़ करके स्कूल जाते हैं अपने। तो लेखिका पूछती है यहाँ पर स्कूल बस नहीं है? <laughs> तो फिर जितेंद्र नार्गे हंसते हुए कहता है मैडम यहाँ आपको कोई मोटे पेट वाला नहीं मिलेगा, यहाँ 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 की मतलब कि यहाँ पे सब लोग जो है चलकर ही जाते हैं, चलकर ही आते हैं, यहाँ पे इतनी गाड़ी की व्यवस्था नहीं है, तो सब लोग की एक्सरसाइज हो जाती है, कोई मोटा पेट वाला नहीं मिलेगा, यानी कि लोग यहाँ के बहुत मेहनत कश है। यहाँ एक ही स्कूल है और स्कूल से आने के बाद भी ये लोग घर पे नहीं बैठ जाते। स्कूल से आने के बाद ये लोग मवेशियों को चराते हैं। मवेशी यानी कि जो पालतू पशु होते हैं, भेड़ हो गई या फिर बकरियां हो गई, गाय भैंस हो गई, इन मवेशियों को चराते हैं, ठीक है, पानी भरते हैं, लकड़ियों के गट्ठर धोते हैं, है ना, ये सब चीजें करनी पड़ती है। और मैडम ये सब मैंने भी की है, ये जितेंद्र नार्गे जो है उनका ड्राइवर, उनका गाइड लेखिका को बता रहा होता है। इसलिए आप यहाँ के लोग बहुत मेहनती होते हैं, तो किसी को आप मोटा पेट वाला नहीं देखेंगे, है ना। और फिर आगे जब ये लोग और जा रहे होते हैं तो देखते हैं रास्ते बहुत संकरे होते हैं, यानी कि बहुत पतले पतले रास्ते होते हैं, मानो इंची टेप से इनको नाप करके बनाया गया हो कि एक जीप जा पाए इतने ही लंबे रास्ते बनाओ। हालांकि ये सच नहीं है, पर पहाड़ों के ऊपर पतले रास्ते ही बनाए जाते हैं, ज्यादा चौड़े रास्ते बनाने की जगह नहीं होती और बनाने में बहुत टाइम और रिस्क भी होता है, तो पतले रास्ते बनाए जाते हैं, बहुत ही पतले रास्ते। और कई जगह पे रास्ते में बोर्ड वार्निंग्स यानी कि बोर्ड के ऊपर काफी चीजें लिखी होती हैं, तो एक जगह लिखा होता है धीरे चलाए, घर पर बच्चे आपका इंतजार कर रहे हैं। <laughs> कि मतलब आप गाड़ी धीरे चलाइए ताकि एक तो पहाड़ी रास्ता है, फेंसिंग वगैरह है नहीं, थोड़ा भी डिसबैलेंस हुआ तो रोड पे कोई बॉर्डर या बाउंड्री वगैरह नहीं है, ठीक है, कोई फेंस नहीं है कि फेंस से गाड़ी टकराएगी ना बेटा, गाड़ी सीधा नीचे जाएगी तुम्हारे, तुमको लेकर साथ में, ठीक है। तो गाड़ी धीरे चलाइए तो घर पे बच्चे यानी कि आप जिनसे प्रेम करते हैं, जो आपसे प्रेम करते हैं, वो आपका इंतजार कर रहे हैं, ठीक है। तो सूरज ढलने लगा था, पहाड़ी औरतें लकड़ियों का गट्ठर सर पे लिए लौट रही थी चाय के बगानों में, है ना। बोकू पहना है जैसा इन्होंने पहना है, इसको बोकू कहते हैं, ये तो साड़ी हो गया एक तरीके से, इन्होंने बोकू पहना है, ठीक है। बोकुम सिक्किमी ट्रेडिशनल ड्रेस होती है, ठीक है। पहले औरतें चाय की पत्तियां तोड़ रही थी और फिर उसके बाद ये इस तरह की जो कपड़े हैं ये पहनकर वो ये काम कर रही होती है। अब ये लोग युमथांग जो है आखिरकार पहुंच ही जाते हैं। गैंगटॉक से एक सौ उनचास किलोमीटर का सफर इनका पूरा हो जाता है और ये युमथांग पहुंच जाते हैं, ठीक है। अब पर युमथांग पहुंचने में थोड़ी सी एक प्रॉब्लम ये होती है कि युमथांग पहुंचने से पहले उन्हें रात भर लायुम में रुकना था। लायुम जो है वो दरअसल एक जगह है जो कि युमथांग से थोड़ी ही दूरी पर है, यानी कि युमथांग ऊंचाई पर है और लायुम नीचे है। तो होता क्या है कि आप पहाड़ के नीचे लायुम में एक शहर है, लायुम एक शहर का नाम है, वहां आप रुक जाते हैं और वहां से थोड़ा सा और आप ऊपर जाएंगे ना पहाड़ पे तो आप युमथांग पर पहुंच जाएंगे। तो लायुम पहाड़ों के नीचे एक सुंदर बस्ती थी जहां पर वो वे, वे लोग ठहरे थे। लेखिका तीस्ता नदी के किनारे बैठी थी, वो दोबारा तीस्ता नदी के पास चली गई। शाम का वक्त था, पंछी लौट रहे थे, दूर मंदिर की घंटियां, अरे कितना अच्छा दृश्य, सोच करके देखो। कुछ बच्चों के माइंड में डाउट हुआ आया होगा, सर तीस्ता नदी तो आपने बहुत पहले बताई थी, अब दोबारा कैसे आ गई। नदी जो है कंसिस्टेंटली बह रही है ना, और ये लोग हिमालय की तरफ जा रहे हैं और जो तीस्ता नदी है वो हिमालय से ही तो निकल रही है, तो हिमालय के पास नदी है, टेंशन मत लो। आप हिमालय से दूर जा रहे होते तो बात अलग है, हिमालय की तरफ ही जा रहे हैं और नदी हिमालय से ही निकल रही है। तो तीस्ता नदी वहां पर भी है, यानी कि तीस्ता नदी जो है गैंगटॉक में भी है और तीस्ता नदी जो है वो युमथांग से पहले ये जो लायुम है वहां पर भी बह रही है। तो लेखिका तीस्ता नदी के पास जाकर के बैठ जाती है और दूर हवा तेज चलती है ना, तो मंदिर के घंटन ठन ठन घंटी जो है वो बज रही होती है। तब लेखिका को थोड़ा बहुत एहसास होता है कि हमारी जो पीढ़ी है, लेखिका की पीढ़ी ने तो कम किया, मेरी और आपकी जो पीढ़ी है इन्होंने प्रकृति के साथ बहुत खिलवाड़ किया है, है ना। और ये जो प्रकृति के साथ खिलवाड़ करने का ये जो अक्षम्य अपराध, अक्षम्य यानी कि जो क्षमा ना किया जा सके, जिसके लिए कोई माफी ना हो, ये जो अपराध करते हैं ये लोग, ये सही नहीं है। लेखिका ने नदी का जल अपनी अंजुली में लिया, ठीक है। देखिए अब ये बात बहुत बारीकी से समझिए, हम सब भारतीय हैं तो हमको ये बात पता होनी चाहिए कि इस सभ्यता में अंजुली में यानी कि हाथ की हथेली में, पाम में, हाथ की अंजुली में जल लेकर के संकल्प लेने की प्रथा है। जैसे महामहिम भीष्म ने लिया था और भी कई लोगों ने काफी प्रतिज्ञाएं, काफी संकल्प लिए हैं, ठीक है। तो अपनी हमारे यहाँ पे ये परंपरा है कि अंजुली में जल लेकर के हम संकल्प लेते हैं। तो लेखिका ने अंजुली में जल लिया, पर वो संकल्प लेने की अवस्था में नहीं थी। संकल्प आप तब लेते हैं जब आप दृढ़ हैं कि मैं ये वचन देता हूं कि मैं जीवन भर बच्चों को केवल पाठ नहीं, पाठ का मर्म और अर्थ भी समझाऊंगा, है ना। तो ऐसे आप संकल्प लेते हैं जब आप एब्सोल्युटली क्लियर है, जब आप एकदम श्योर हो। पर लेखिका <laughs> वो संकल्प लेने के मूड में नहीं थी, वो तो मदहोश थी अवस्था में हो गई थी, वो गुम हो गई थी इस पहाड़ के सौंदर्य में और आध्यात्म की गहराइयों में। तो उन्होंने अंजुली में जल लिया, वो कोई संकल्प लेना चाह रही थी पर संकल्प ले नहीं पाई। उन्होंने बस इतना ही कहा कि मेरी सारी तामसिकताएं, माफ कीजिए, मेरी, हाँ, मेरी सारी तामसिकताएं, मेरी सारी बुरी आदतें, मेरी सारी बुराइयां, मेरे सारे गंदे विचार इसी बहते हुए तीस्ता नदी के पानी के साथ बह जाए। और उसके बाद उन्होंने उस अंजुली के जल को पानी में डाल दिया दोबारा और वो वहां से चली गई। अब लेखिका हमेशा बर्फ देखना चाहती थी, तो अप्रैल में जो है, अप्रैल में बर्फ का एक, यानी कि चैत्र महीने में बर्फ का एक कतरा भी उन्हें दिखाई नहीं दिया। एक नवयुवक ने उन्हें बताया कि प्रदूषण के कारण बर्फबारी धीरे-धीरे कम होती जा रही है। अब लेखिका को तभी लेखिका कहती हैं कि जो लोग प्रदूषण फैला रहे हैं ये अक्षम्य अपराध है, ये सारी चीजें नहीं करनी चाहिए। अब सफर आगे बढ़ रहा होता है, ये लोग लायुम में रुके होते हैं रात में थोड़ा रुकने के लिए। फिर ये लोग जैसे थोड़ा सा और ऊपर जाते हैं, जैसा मैंने बताया लायुम नीचे और युमथांग थोड़ा सा ही ऊपर है, तो ये लोग युमथांग पहुंच जाते हैं। अब युमथांग ये लोग सुबह पहुंचे होते हैं और लेखिका बर्फ देखना चाहती थी पर बर्फ बहुत कम दिख रही होती है, ना के बराबर कहीं कहीं पर, है ना। तो लेखिका थोड़ी मायूस सी हो जाती है क्योंकि उनके अंदर ये बड़ी प्रबल इच्छा थी कि वो बर्फ देखना चाहती थी, आसमान से गिरती हुई या पहाड़ और पेड़ों के ऊपर वो बर्फ देखना चाहती थी हमेशा से, पर वो कभी देख नहीं पा रही थी और बर्फ गिर नहीं पा रही है प्रदूषण की वजह से। तभी एकदम से राम रोचो, एक शब्द, एक नेपाली शब्द जो है राम राखे, <laughs> ये एक शख्स कहता है, और किसी चमत्कार की भांति, जैसे वो स्वयं भगवान का अवतार हो या जो भी हो, जैसे ही राम रोचो कहा जाता है, एकदम से चमत्कार की तरह हल्की हल्की बर्फ गिरने शुरू हो जाती है। जब लेखिका पर बर्फ गिरती है तो लेखिका जो है बहुत बहुत खुश हो जाती हैं और वो बर्फ पर चलती हैं तो उनके पांव झनझनाने लगते हैं और मन वृंदावन हो जाता है। मन वृंदावन हो जाता है यानी कि मन प्रसन्न हो जाता है, भक्ति में लीन हो जाता है, है ना। हिमालय की बर्फ है यार, ऐसी बर्फ थोड़ी है। तो लेखिका ने वो सारे दृश्य अपनी आंखों में कैद कर लिए और वो वही कर रही थी। और फिर तब वो सोचती हैं कि शायद ऐसी ही आध्यात्मिक सौंदर्य सुंदरता के बीच हमारे ऋषि मुनियों ने संपूर्णता को पाया, हमारे ऋषि मुनियों ने आध्यात्म के शिखर को पाया। स्वामी विवेकानंद जी हो गए, है ना, उससे पहले नीम करोली बाबा जी हो गए, कई लोगों ने सुंदरता में, प्रकृति के सौंदर्य में भी बहुत सारी चीज़ें पाई। इसी सौंदर्य में वो जीवन के सत्य को जान पाए। और तभी जो है उन्हें दूर से सुनाई देता है, सर्वे सुखिना भवतु। <laughs> और यही कहते हैं कि हमारे पूर्वजों ने ये मंत्र यही बनाया होगा कि सर्वे सुखिना भवतु, कि हर किसी का सुख हो, हर कोई सुखी रहे, हर किसी का कल्याण हो, है ना। कि एक अपराधी भी गौतम बुद्ध बन सकता है, क्योंकि अंदर से एक अपराधी और अंदर से गौतम बुद्ध में कोई फर्क नहीं। फर्क सिर्फ सोच के लेवल पे है, फर्क सिर्फ कर्म के लेवल पे है, पर शरीर और आत्मा के लेवल पर कोई फर्क नहीं है। अब ये बर्फ़ जो है, उनको पता चलता है कि ये बर्फ़ जो है पिघल कर नदियाँ नदियाँ भर देती हैं, है ना। तब भी पत्थर तोड़ पत्थर तोड़ती महिलाओं का ख्याल उन्हें दुख देता है, है ना, कि हम यहाँ पे मज़े कर रहे हैं और वो पत्थर तोड़ रही हैं। बर्फ़बारी में पत्थर तोड़ना मुश्किल होगा, बर्फ़ हटाओ फिर पत्थर तोड़ो, बर्फ़ हटाओ फिर पत्थर तोड़ो, है ना। और फिर वो जैसे और आगे बढ़ती है उन्हें फौजियों की छावनियाँ दिखाई देती हैं, है ना। युमथांग जो है, आप जैसे यहाँ पर देखेंगे, है ना, यहाँ पे सड़क एकदम समाप्त हो जाती है, यहाँ से चीनी सीमा काफ़ी नज़दीक है, तो उन्हें यहाँ पे भारतीय सेना की कुछ छावनियाँ जो है वो दिखाई देती हैं। तो लेखिका जब वहाँ एक फौजी से पूछती है कि कैसा लगता है यहाँ पे आप लोग ड्यूटी कर रहे हैं और इस प्रकृति के वातावरण के बीच यहाँ पे जहाँ कोई सड़क नहीं है आगे इतनी सर्दी में, तो फौजी जो है वो एक खुशी नहीं, एक तरीके से उदास, क्यों कहीं ना कहीं दुख तो उसका भी होता है कि ये जो टूरिस्ट हैं, लेखिका जैसे लोग, ये तो आते हैं मज़े करके चले जाते हैं और मैं हूँ कि मेरा कर्तव्य यही है, है ना, कि यदि कर्तव्य विमुख होऊंगा तो जीने से लगेगा पाप मुझे, कि मेरा कर्तव्य यही है कि मैं यहाँ पे मज़े करके जा नहीं सकता, मुझे यहाँ पे ड्यूटी करनी है, मुझे यहाँ पे अपने कर्तव्य का पालन करना है, है ना। तो फिर वो एक उदास सी, उदास थोड़ा होता है पर एक मुस्कान भी होती है और वो कहता है कि आप चैन की नींद सो सके इसलिए तो हम यहाँ पहरा दे रहे हैं। We give our today for your tomorrow, हम अपना आज आपके कल के लिए दे रहे हैं। तो लेखिका ये सारी चीज़ें सुनती हैं और सच में उनको ऐसा लगता है, वो अपने पाठ में आगे लिखती हैं कि ये यात्रा एक खोज की यात्रा थी, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की यात्रा थी। मधु कंकरिया जी की मधु कंकरिया जी की खोजने की आदत थी। जैसे शुभम गुप्ता की आदत शुभम गुप्ता को खोजने की यात्रा हो सकती है, आदत नहीं, मेरी यात्रा मुझे खोजने की, आपकी यात्रा आपको खोजने की। तो ये पाठ डिस्कवर योरसेल्फ इसी बारे में है, ठीक है। और लेखिका अंत में ये भी कहती है कि मंजिल से ज़्यादा रोमांचक सफ़र होता है, है ना। <laughs> और एक कम, दो कमाल की घटना है, ये मैं मन से नहीं बना रहा, पाठ में लिखा गया है कि लेखिका एक सिक्किमी स्त्री से पूछती है जो वहाँ पे चिप्स बेच रही होती है, ठीक है, वो उससे पूछती है कि क्या तुम सिक्किमी हो? तो वो कहती है कि नहीं, मैं इंडियन हूँ। <laughs> और लेखिका एकदम से मुस्कुराने लगती है <laughs> कि ये लोग पहाड़ी इलाके के लोग भारतीय होना हम मैदानी या समतल इलाके के लोगों से ज़्यादा जानते हैं। सोच करके देखिए ना कितनी कमाल की बात है, क्या तुम सिक्किमी हो? नहीं, मैं इंडियन हूँ। और बड़े गर्व से उस स्त्री ने ये बात कही, ठीक है। एक जगह पे उनको गुरु नानक जी के फुटप्रिंट्स भी दिखते हैं कि यहाँ पे गुरु नानक जी भी कभी आए थे नेपाल में, है ना। और यहाँ पे देवी देवताओं का निवास है। साथ ही साथ उनका ड्राइवर जितेन नार्गे उन्हें और आगे लेके जाता है और उनसे कहता है कि खेदम, खेदम नाम की ये जगह जो है युमथांग में ही। अब बहुत बच्चों को डाउट होता है, सर आपने तो बोला था कि जर्नी जो है वो गैंगटॉक से कटाऊ के बीच में हो रही है, पर जर्नी युमथांग में ही खत्म हो गई क्या? हाँ, कटाऊ तक वो लोग पहुंचे उतना लंबा चैप्टर नहीं लिखा गया है, कटाऊ में ही ये चैप्टर जो है वो खत्म हो जाता है। तो कटाऊ में ही फौजियों की छावना छावनी होती है, कटाऊ में ही खेदम नाम की एक जगह होती है जहाँ पे खेदम यानी कि एक ऐसा पवित्र स्थल जो पहाड़ों के बीच का पवित्र स्थल जहाँ पे कोई इंसान नहीं रहता, ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे देवी देवता रहते हैं, इसलिए ये बहुत पवित्र और बहुत साफ सुथरी जगह है, है ना, इसलिए यहाँ पे कोई गंदगी नहीं फैलाता। तो लेखिका पूछती है कि यहाँ पे कोई पहाड़ों पर गंदगी नहीं फैलाता क्या? हाँ, तुम लोग खेदम में नहीं फैलाते बात अलग है, पर खेदम के अलावा जहाँ देवी देवता का वास नहीं है वहाँ पे भी मैंने इतनी गंदगी नहीं देखी। तो जितेन नार्गे अपने कान पकड़ लेता है, बोलता है नहीं नहीं मैडम, हम तो पहाड़ों की पूजा करते हैं, इन्हें इन्हें गंदा करेंगे तो हम मर जाएंगे। तो लेखिका कहती है कि तभी गैंगटॉक इतना सुंदर है। नहीं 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 नहीं, गैंगटॉक नहीं मैडम, गंतोक कहिए, यही इसका असली नाम है। गंतोक का मतलब होता है पहाड़, ये गैंगटॉक तो इंग्लिश वर्ड है जो मतलब लोग आजकल यूज करते हैं। तो जितेन नार्गे लेखिका को करेक्ट कर देता है, ठीक है। और फिर लेखिका को आगे ये भी पता चलता है कि ये जो जीरो पॉइंट है युथांग में जहाँ पे फौजी ड्यूटी करते हैं, एक फौजी थे कमाल के जिनका नाम था शेखर दत्ता, जो इंडियन मिलिट्री में कमांडर थे। उन्होंने ये सोचा कि यार ये इतनी सुंदर जगह है पर यहाँ पे सिर्फ फौजी आते हैं, सिर्फ गोलियों की आवाज़ आती है, ये सही नहीं है, लोगों को पता भी चलनी चाहिए कि इस दुनिया में ऐसी भी सुंदर जगह हो सकती है। तो उन्होंने ये आइडिया दिया कि हम ये युमथांग का जो ज़ीरो पॉइंट है इसको एक टूरिस्ट स्पॉट बना सकते हैं और, और लोगों को यहाँ बुला सकते हैं, तो लोग यहाँ पे आने वाली लगी। और लेखिका पाठ को अंत इस एक लाइन से कहती है कि ना ख़त्म होने वाली खोज को ही सौंदर्य कहते हैं।